अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं बासिर और आप देख रहे हो टेक्नो कोशुर, कश्मीर की अपनी टेक्नोलॉजी चैनल। गाइस आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं अपना poco M2। Guys सो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। हम इस वीडियो में सो गाइस ये poco M2 है, ये मैंने 500 ज़्यादा दे के दिया, 11,500 में मैंने लाया। आप flipkart से ऑर्डर कर सकते हो, लेकिन मुश्किल है मिलना। अपना ही बंदा था तब भी उसने 500 ज़्यादा लिए, तब जाके मुझे poco M2 मिला। सो गाइस ये अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं क्या है। स्टार्ट में ऊपर आपको ये येलो सा ये मिलेगा और उसको खोल के देखते हैं। बस एक किताब, मुझे लगा कोई कवर और मिल जाएगा, चलो कोई बात नहीं, कवर नहीं दिया है, इनकी मर्ज़ी है यार। अब 11,000 में 6 GB RAM दी है, क्या कर सकते हैं। अब हमारा M2 बाहर आ रहा है, क्या मैं बोलूँ, उसे साइड में रखते हैं और देखते हैं हम पहले बाकी इसमें क्या है। गाइस जो चार्जर है ना, इसमें आपको 10 वाट का चार्जर मिलता है, लेकिन फ़ोन आपको 18 वाट तक सपोर्ट कर सकता है, आप देख सकते हो 10 वाट का। और जो केबल है हमारी, आपको टाइप सी केबल मिलेगी, जो आप आजकल नॉर्मल या 10,000 की रेंज में टाइप सी आपको मिल रही है, वो मुझे ठीक ठाक ही लग रहा है।
गाइज अब आते हैं फ़ोन पे। गाइज फ़ोन को निकालते और निकालते ही जो मैंने पहले फील किया, प्लास्टिक बिल्ड है, पूरा फ़ोन प्लास्टिक का ही है। ऊपर थोड़ा स्मूथ टेक्सचर है और नीचे थोड़ा टेक्सचर्ड है, जैसे poco M2 Pro में किया था, थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करने के लिए। साइड में आपको एक सिम ट्रे मिलेगी और कुछ भी नहीं है साइड में। अब नीचे की तरफ आते हैं, नीचे आपको 3.5 mm जैक मिलेगा, आपको USB type C और स्पीकर मिलेगा, और साइड से power on off button, volume down और वॉल्यूम अप बटन, और ऊपर से IR blaster और एक माइक। पीछे आपको 4 कैमरा मिल रहे हैं और फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है। सो ये रहा इसका लुक। इसे जल्दी से हम बूट करते हैं गाइस अब। सो गाइस बूट कंप्लीट हो गया है। अब मैं देख रहा हूँ इसका इंटरफेस, वो तो ठीक ही है पोको की तरह। बाकी जो इसकी डिस्प्ले है बहुत ही ब्राइट है। आपको इसमें जो डिस्प्ले है 6.53 इंचज़ की मिल रही है, जो फुल HD display है और protected by Corning Gorilla Glass 3 है। गोरिल्ला ग्लास 3 भी मिल रहा है और फुल HD display मिल रही है इस बजट में, बहुत ही अच्छी चीज़ है। बाकी जो कंपटीशन के फ़ोन्स हैं, नोकिया है, बाकी चीज़ है, वो तो ऐसी डिस्प्ले देती ही नहीं है। सब फ़ोन में अब 71 dp display आ रही है और विविंग एंगल्स भी आप देखिए कितने बढ़िया है। इस प्राइस पॉइंट को देखिए डिस्प्ले आपको बहुत ही अच्छी मिल रही है। गाइस अब आते हैं कैमराज में। इसमें क्या मैं बोलूँ, दो कैमरा आपको बेकार मिल रहे हैं। एक तो अल्ट्रा वाइड बेकार है, दूसरा डेप्थ सेंसर बेकार है। आप चेक कर सकते हो, मैक्रो सेंसर बहुत ही अच्छा है, 5 मेगापिक्सल। मैं फ़ोटो ले रहा हूँ उससे धूल शूल आप देख सकते हो आराम से। देखो मैं जूम करके दिखाता हूँ, धूल आपको दिख रही है। सो मैक्रो सेंसर इसका 5 मेगापिक्सल बहुत ही अच्छा है और जो मेन सेंसर है वो भी मुझे ठीक ठाक लगा। देख लो, मैं पिक लेता हूँ पहले।
ये रही जो मेन सेंसर की इमेज है, वो भी ठीक ठाक है। 13 मेगापिक्सल है, 48 दे सकते थे लेकिन 13 दिया, ठीक ठाक है। अल्ट्रा वाइड आप देखो, अल्ट्रा वाइड में मुझे डिटेल्स उतनी खास नहीं लगी जितनी होनी चाहिए थी। देखो इसमें लाइटिंग बहुत ज़्यादा है इस टाइम है, इसलिए आपको लग रही है डिटेल है, लेकिन उतनी खास डिटेल नहीं है अगर आप बाकी पिक्चर्स लोगे आउटडोर की। सो कैमरा भी इसकी ठीक ठाक ही है। जो अब फ्रंट कैमरा है, सेल्फी कैमरा, वो 8 मेगापिक्सल का है, लेकिन 8 मेगापिक्सल के हिसाब से डिटेल इसने बहुत ही अच्छी कैप्चर की। आप चेक कर सकते हो, मैं जूम करूँगा, बहुत ही ज़्यादा इसने कैप्चर की है डिटेल। सो सेल्फी कैमरा भी ठीक ठाक ही है, अपना काम निकल जाएगा कैमरा से, ज़्यादा शिकायत नहीं कर सकते कैमरा के मामले में। गाइज मेरे पास 64 GB variant है जो मैंने लिया, और रैम आपको 6 GB सब में मिलेगी, और out of the box storage आपको 49 GB मिलेगी 64 GB में से, वो बहुत ही ज़्यादा होती है। सो स्टोरेज के मामले में कोई इशू नहीं है, और SD card भी आप लगा सकते हो, कोई इशू नहीं है। गाइज इस फ़ोन में मैंने एक चीज़ फाइंड की कि ब्लोटवेयर बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा ऐप्स मैंने प्री इंस्टॉल्ड रखी है, जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा। इसीलिए मैं MIUI का फ़ैन नहीं हूँ। इतना ज़्यादा ब्लोटवेयर, इतनी ज़्यादा apps, Google assistant build in होता है, बीच वाला बटन दबाने से वो भी चढ़ाई है, गेम्स इंस्टॉल करके रखी है, इसीलिए मैं MIUI का इतना खास फ़ैन नहीं हूँ। बहुत ही ज़्यादा ब्लोटवेयर इन्होंने दिया है। अब एक एक करके हर ऐप को अनइंस्टॉल करना पड़ रहा है, और कुछ ऐसी ऐप्स हैं जिनको अनइंस्टॉल कर ही नहीं सकते गाइज। तो इस मामले में मैं इनसे खुश नहीं हूँ, बिल्कुल भी खुश नहीं हूँ। गाइज अब इसके स्पेक्स पे आते हैं। आपको इसमें MediaTek Helio G80 का प्रोसेसर मिलेगा, जो बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर है। आप अच्छे से PUBG खेल सकते हो, अच्छी सेटिंग्स में आप अच्छे से खेल सकते हो। और बैटरी भी 5000 mAh है, सो बैटरी भी ठीक ठाक आपको मिल रही है। LPDDR4X RAM मिलेगी, 6 GB RAM आपको इसमें मिनिमम मिलेगी। आप जो भी वेरिएंट लोगे, आपको इसमें कहीं भी कोई लैग शटर नहीं देखने को मिलेगा। आप देख सकते हो मैं कितनी तेज़ स्क्रॉल कर रहा हूँ फ़ोन, कहीं कहीं भी आपको कुछ लैग शटर कुछ भी नहीं मिलेगा दूर दूर तक। मुझे तो बहुत ही सही फ़ोन लगा, और डिज़ाइन भी ठीक ठाक है, कलर भी ये ब्लू मुझे अच्छा कलर लगा, बाकी ब्लैक स्लैक मुझे अच्छे नहीं लगे, सो मैंने ब्लू ही ले आया। और इसमें एड्स है तो उसका क्या ही कर सकते हैं हम।
गाइस इस फ़ोन का फाइनल वर्डिक्ट यही है कि बहुत ही ज़्यादा बड़ी और बहुत ही ब्राइट और फुल HD display मिल रही है। इस प्राइस रेंज में आपको कोई भी फ़ोन ना फुल HD display नहीं दे रहा है। परसों नोकिया का फ़ोन निकले 720p resolution, बहुत सारे फ़ोन आ रहे हैं 720p resolution. इसमें आपको बहुत ही पावरफुल एक CPU G80 मिल रहा है, फुल HD display मिल रही है, 5000 mAh की बैटरी मिल रही है और 6 GB RAM, वो भी 11,000 रुपये में। गाइस मेरे हिसाब से बहुत ही बढ़िया फ़ोन है, आप इस फ़ोन को आराम से ले सकते हो और अच्छी सी गेमिंग भी कर सकते हो। जो मॉडरेट गेमर है वो अच्छा सा ये फ़ोन ले सकता है और अच्छे प्राइस पे गेमिंग भी कर सकता है। कैमरा भी इसका ठीक ठाक है, बैटरी भी बड़ी है, टाइप सी है, हर कोई नया फीचर आपको मिलेगा। सो गाइज आप ये फ़ोन बाय कर सकते हो, बहुत ही अच्छा फ़ोन है। गाइज आज का वीडियो हम यहीं पे एंड करते हैं। उम्मीद है आपको आज का M2 का ये शॉर्ट रिव्यू अच्छा लगा होगा। सो गाइज अपनी इस चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हर कोई वीडियो एंड तक देखिए। Thank you.